फ्रेंड्स, मैं शेफाली वर्मा आपका अपने यूट्यूब चैनल shaifali ki duniya में स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक होम रेमेडी है जो है glowing skin के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है, जो मैं खुद यूज़ करती हूँ। हाँ, लेकिन मैं एक ऑनेस्ट बात बोलूँ कि मैं इसे रोज़ नहीं यूज़ करती हूँ क्योंकि मैं थोड़ी सी लेज़ी हूँ करने में, अपने लिए, खासकर अपने लिए कुछ जब कर, कुछ करना होता है तो मैं थोड़ा सा आलस दिखा देती हूँ। लेकिन हाँ, कभी कभार मैं इसे कर लेती हूँ जब मेरा बहुत मूड अच्छा होता है, लगता है कि और टाइम भी होता है क्योंकि टाइम की थोड़ी सी कमी होती है छोटे बेबी के साथ, तो जब मुझे टाइम मिलता है तो मैं इसे कर लेती हूँ और बहुत ही इफ़ेक्टिव है। जिस दिन करती हूँ तो उस दिन मेरा फेस काफ़ी अच्छा लगता है, मुझे खुद को भी बहुत अच्छा लगता है करके। और अगर आप 5 मिनट के लिए रोज़ाना इसे करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपकी स्किन कितनी ही अच्छी हो जाएगी। सारी चीज़ें घर पे आपको मिल जाएंगी और बहुत ही असरदार है, नेचुरल तरीका है, बहुत ही अच्छी है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देख लीजिए कैसे बनती है ये होम रेमेडी।
तो हमें चाहिए एलोवेरा जेल। तो एलोवेरा जेल देखिए मैंने डायरेक्ट पेड़ का ही लिया हुआ है, ताज़ा पत्ता है ये। और इस तरह से मैंने इसका एलोवेरा का जेल निकाल लिया था। जियो क्लिप मुझसे डिलीट हो चुकी है बाय मिस्टेक, तो उसके लिए सॉरी। मैंने एलोवेरा पत्ते का जेल निकाला हुआ था और उसमें एक चम्मच बेसन डाला हुआ है। सिर्फ ये दो चीज़ें हैं देखिए, और इनको मैं अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। बेसन और एलोवेरा जेल को देखिए इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। और अब इसमें मैं डालूँगी विटामिन ई के कैप्सूल हैं। विटामिन ई कैप्सूल कितना ही फ़ायदेमंद होता है हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, सब जानते हैं, तो उसके फ़ायदे मुझे गिनाने की ज़रूरत नहीं है। और बेसन, एलोवेरा, ये सब चीज़ें बहुत ही इफ़ेक्टिव होती हैं, तो सबको पता है। आजकल तो फ़ायदे गिनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वीडियो लंबा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सबको पता है कि जो चीज़ें मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ बहुत ही हमारे स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये समझ लीजिए रामबाण है बिल्कुल। तो देखिए मैंने यहाँ पर दो विटामिन ई के कैप्सूल डाले हुए हैं। ये मैं दो दिन के लिए बनाकर रख लूँगी। दो तीन दिन के लिए आप इसे बनाकर स्टोर कर सकते हैं, उससे ज़्यादा के लिए मत बनाएं। जब बना हुआ रखा रहेगा एक दो दिन का तो मैं फिर इसे लगा भी लूँगी इस तरीके से। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है, इस काफ़ी अच्छे से मिक्स करना है इसे, ताकि कोई भी बेसन के जो लम्प्स हैं, गिलटियाँ वगैरह हैं, वो ना इसमें रहें। और अच्छे से हमारा ये मिक्स हो गया है। और अब इसमें मैं डालूँगी, देखिए बायोटेक की है ये नाइट क्रीम एडवांस आयुर्वेदा। तो देखिए यहाँ पर भी मैं आयुर्वेदिक चीज़ ही ले रही हूँ, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है इस क्रीम का, बहुत ही अच्छी होती है। मैं रोज़ाना रात में इसे यूज़ कर रही हूँ काफ़ी टाइम से और बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट इसके भी मुझे मिले हैं। तो मेरे पास ये है, आपके पास कोई भी नाइट क्रीम हो आप उसे डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप यही नाइट क्रीम डालें। देखिए क्रीम डालने से ये होगा कि हमारी स्किन को ये मॉइस्चराइज करेगी और इसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे आएंगे, इफ़ेक्टिव रहेगी। तो इस वजह से मैं ये यूज़ कर रही हूँ नाइट क्रीम।
आपके पास कोई भी हो आप उसे डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए एक स्मूथ पेस्ट हमें इसका बना लेना है। बहुत ही भीनी भीनी सी खुशबू आती है इस क्रीम में। तो जो हमारा ये पेस्ट बन रहा है बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो इस तरीके से देखिए मैंने अच्छे से इसको कर लिया है, मिक्स कर लिया है। और अब मैं इसे आपको फेस पर लगाकर भी दिखाऊंगी। तो देखिए कितना क्रीमी लग रहा है, बिल्कुल क्रीम सा ही बन गया है। और जो कुछ कुछ आपको फुटकियाँ सी दिख रही होंगी ये एलोवेरा है, क्योंकि मैंने एलोवेरा का पीसा नहीं है। तो देखिए इस तरीके से मैं इसको फेस पर लगा रही हूँ। सारे फेस को पहले मैं इससे कवर कर लूँगी, सारे फेस पर इसको लगा लूँगी और उसके बाद फिर मैं इसको मसाज करूँगी इससे अपने फेस की। जितनी अच्छी आप मसाज करेंगे ये सारे फेस पे आपके एब्जॉर्ब होगा धीरे धीरे और बहुत ही असरदायक नुस्खा है ये, घरेलू है। आप इसे यूज़ कर सकते हैं बिना झिझक, बिना टेंशन के। इस तरीके से देखिए, और जो है मसाज के स्टेप मैं आपको दिखाऊंगी, आप बिल्कुल वैसे कीजिएगा। देखिए इस तरीके से ऊपर साइड हमें अपने गालों को इस तरह से करना है, नीचे से ऊपर की तरफ। और जो हमारी अपर लिप्स होते हैं, नोज़ के पास का एरिया होता है, यहाँ पे थोड़ी देर ज़्यादा हमें मलना होगा, जिससे जो ब्लैक हेड्स वगैरह होते हैं वो निकल जाते हैं, फाइन लाइन होती हैं वो रिमूव हो जाती हैं। धीरे धीरे आप इस तरह से आप करते रहेंगे तो देखिए मसाज वाले स्टेप मैं दे रही हूँ, फेशियल वाले। तो इस तरीके से अपनी आँखों के चारों तरफ भी आप लगा सकते हैं इसे, बहुत ही फ़ायदेमंद है, इफ़ेक्टिव है। इस तरीके से देखिए आप मसाज करने का तरीका भी देखते रहिएगा और 10 मिनट 20 मिनट आप इसको अपने फेस पर रहने दें। उसके बाद नॉर्मल सादे पानी से आप इसे वॉश कर लें, बहुत ही असरदायक है। अगर वीडियो अगर मेरा आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करिए। एक बार बता ज़रूर दिया करिए कि हाँ आप वीडियो पसंद आ रहा है। और चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलती हूँ किसी अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप मसाज के स्टेप देखिए, सारे स्टेप पूरे देखिएगा किस तरीके से मैं मसाज कर रही हूँ। तब तक के लिए bye bye friends, take care, Radhe Radhe.